व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने वाले हैं पाकिस्तान में आजाद घूम रहा 26/11 का आतंकी रोहित विराट को बुलाने के पीछे की साजिश का खुलासा। भाई साहब ये तो मैंने न्यूज़ भी पढ़ी थी और आर्टिकल, वो एक दो न्यूज़ आर्टिकल देखे थे, खुले में तो घूम रहा है ये आदमी। इसके पूरा डिटेल में पढ़ नहीं पाया था, तो सर आज डिटेल में बताएंगे हर एक इन्फॉर्मेशन। चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब उनको करनी। चैंपियंस ट्रॉफी होस्ट, वहाँ पे तुम इन आतंकवादियों को ही होस्ट करते रहो। 1 2 3 गो।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Majorly Right. चैंपियंस ट्रॉफी की बात हो रही है और आप जानते हैं किस तरीके से पाकिस्तान ने रिएक्ट करा है चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर। यहां पे भारत ने एक डोजियर रिलीज कर दिया। They just released a dossier कि कौन-कौन सा आतंकवादी पाकिस्तान में रह रहा है, उसने भारत के खिलाफ क्या करा, ये सारी की सारी चीजें उन्होंने रिलीज कर दी। अब पाकिस्तान से ये रिस्पॉन्स आ रहा है कि साहब ये तो सोची समझी साजिश है भारत की और भारत नहीं चाहता चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान आए या चैंपियंस ट्रॉफी के गेम्स खेलने के लिए पाकिस्तान आए, इसलिए भारत ये बहाना बना रहा है। हो सकता है कि भारत ने इसको टाइम करा हो, मैं मना नहीं कर रहा, देश ऐसा करते हैं, टाइम कर देते हैं यार चीजें कि हमें नहीं जाना, इस कारण से नहीं जाना, ठीक है। लेकिन पाकिस्तान को यह बोलना चाहिए सिर्फ एक बात, क्या यह डोजियर सच है कि झूठ है?
हम्म।
उसने किस टाइम पे करा, क्यों करा, उसकी क्या मंशा थी, उसके दिमाग में क्या चल रहा था, ये सारे फालतू की चीजें हैं यार। आप ये बताओ क्या भारत सही कह रहा है गलत कह रहा है, ये बताना पड़ेगा पाकिस्तान को।
पॉइंट।
दोस्तों यहां पे पाकिस्तान में बड़ा डिस्कशन हो रहा है कि इंडिया की टीम नहीं आ रही और ये कर दिया, धोखा दे दिया। पाकिस्तान धोखा देता आ रहा है भारत को। वहां पे दोस्तों यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, पाकिस्तान में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन को, जो कश्मीर को लेकर इनका रेजोल्यूशन है, उसको मानते हैं जैसे खुदा ने खुद आके डिक्टेट करा हो, यूनाइटेड नेशंस को।
सच्चाई।
ऊपर वाला खुद बैठा हो, लिखवाया हो। उस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन को ये पक्का, जिसको कहते हैं ना पत्थर पर लकीर मानते हैं। जब भी आप किसी पाकिस्तानी से बात करिए, United Nation Security Council resolution के तहत प्लेबिसिट होना चाहिए, ये सारी की सारी बकवास पाकिस्तानी करते हैं। लेकिन वही यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन जब कहता है कि Zakiur Rehman Lakhvi एक टेररिस्ट है, वो मानता है कि वो टेररिस्ट है, उसका ओकाड़ा में घर, उसका रावलपिंडी में घर, उसका लाहौर में घर, दंदनाता खुले घूमता है भाई, दंदनाता खुला घूम रहा है वो वहां पे, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। ये बंदा Zakiur Rehman Lakhvi वो है दोस्तों जिसने 26/11 प्लान करा, who is the mastermind behind 26/11। घूम रहा है खुला, जिम में वर्कआउट कर रहा है, अपनी फिजिकल फिटनेस बढ़ा रहा है। मैं वापस इस पे आऊंगा कि कौन-कौन और हैं, इनका क्या लिंकेज है, मैं उसके ऊपर भी डिस्कशन करूंगा। लेकिन दोस्तों सोचने वाली बात है, सोचने वाली बात है कि भारत से कुछ ऐसी आवाजें, यार क्या है ये, हम क्यों नहीं खेल रहे पाकिस्तान के साथ cricket, it's such a ब्यूटीफुल गेम.
कौन कह रहा है?
तुम्हारे घर में हमला नहीं हुआ बेटा,
पॉइंट, बहुत सही बोला।
तभी हाँ।
तुम्हारे घर का भगवान ना करे किसी के, तुम्हारे साथ मेरे साथ किसी के साथ ऐसा ना हो, भगवान करे कि कभी ऐसा ना हो किसी के साथ।
लेकिन तुम्हारे घर में खून नहीं बहा, इसीलिए तुम्हें क्रिकेट की इतनी खुजली हो रही है अंदर से कि किसी तरीके से भारत और पाकिस्तान। यहां पे मीडिया में लोग आर्टिकल्स लिख रहे हैं कि this is a great opportunity. Pakistan तुम जैसे लोगों को यूजफुल इडियट्स समझता है।
Yes,
You know what does it mean to be a useful idiot? तुम्हें इस्तेमाल करा जा रहा है क्योंकि इनको पता है कि इनको क्रिकेट की खुजली है, इनको पता है कि हम कुछ भी करेंगे। और वही पाकिस्तानी क्रिकेटर्स, मैं मानता हूं टैलेंट है शोएब अख्तर में, मैं मना नहीं कर रहा, मैं मना नहीं कर रहा। शाहिद अफरीदी में टैलेंट है, कौन मना कर सकता है यार, कौन मना कर सकता है? Nobody can say no. लेकिन इनके कुछ कमेंट्स हैं पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के जो मैं चाहता हूं कि आप सुने। आपको पता लगना चाहिए कि जिन लोगों के पोस्टर आपने अपने कमरों में लगा रखे हैं वो आपके बारे में सोच, वो तुम्हारे मुंह पे कह रहे हैं यार, वो तुम्हारे मुंह पे कह रहे हैं और तुम कह रहे हो नहीं यार इसकी बॉलिंग बड़ी अच्छी है।
नहीं, मैंने सुने हुए हैं इनके बहुत। हाँ।
सुनो,
कि आने वाले वक्तों में मंगोल्स आपकी मदद के लिए पहुँचेंगे और फिर उसके बाद मंगोल्स जो पुराना चाइना था वो मंगोल्स कहलाता था, तो अभी अब चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट भी आ रही है।
Right. बिल्कुल।
लेकिन ये भी लिखा गया है कि ग़ज़वा हिंद के बारे में भी लिखा गया है, अटक का दरिया दो दफ़ा रंगीन होगा खून से और अफगानिस्तान की फ़ौजें अटक तक पहुँचेंगी। ये सारी पेशनगोई उन्होंने की। लेकिन उसके बाद शुमाल मशरिक से फ़ौजें उठेंगी, हर टोलियों में से लोग आएंगे, उज़्बेकिस्तान, उज़्बेकिस्तान से। ये खुरासान की बात की है, खुरासान यहाँ लाहौर तक बनता था, पुराना खुरासान।
तो ये तो पढ़ना चाहिए लोगों को, है ना?
हाँ, तो फिर वहाँ से शुमाल मशरिक होएगी, शुमाल मशरिक फ़ौजें निकलेंगी, तब आप वो कश्मीर फतह करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह आगे चलेंगे।
मैं आपसे रीडिंग के हवाले से।
सुना दोस्तों, सुन लिया आपने? इनको गज़वा हिंद करना है, इनको काफिरों को मारना है, इनको हिंदुओं के खिलाफ हमला करना है।
इनका और कोई लक्ष्य नहीं है।
खुल के कह रहा है यार बंदा,
कितने ही अच्छे बन के मतलब टीवी उस पे दिखा ले, लेकिन अंदर से सबकी वही सोच है इनकी।
कश्मीर के अंदर घुस जाना है इनको, ये खुल के तुम्हारे मुंह पे कह रहे हैं। और आप जाके वेरीफाई कर सकते हैं जो मैं यहां पे दिखा रहा हूं, आप वेरीफाई कर सकते हैं। आप जाइए, आप देखिए, ये बंदे हैं। और आप इतने बेवकूफ हैं, इतने ज्यादा बेवकूफ हैं कि क्रिकेट के लिए पगला रखे हैं बिल्कुल, कि क्रिकेट मिल जाए मुझे, एंटरटेनमेंट मिल जाए किसी तरीके से। नेटफ्लिक्स देख लो यार घर पे बैठ के,
पॉइंट।
पाकिस्तान के साथ क्रिकेट। अब मैं आपको यह बताता हूं कि गेम क्या खेल रहा है। ये देखिए साहब, ये पूरी रिसर्च मेरे पास पड़ी हुई है यहां पे। ये रिसर्च कहती है कि लखवी जो है वो जिम कर रहा है। तीन एसोसिएट हैं दोस्तों, इसमें से हैं doctor Mohammad Saeed, assistant professor at Islamabad National University of Modern Language NUML, जो सपोर्ट करते हैं लखवी को और उसकी ट्रेनिंग में उसका साथ देते हैं। ये एक ऐसे स्कॉलर हैं जिनकी किताबें पब्लिश हो रखी है। स्कॉलर हैं पाकिस्तान के भाई, लखवी के दो स्कॉलर्स हैं, हल्के लोग नहीं हैं। दूसरा देखिए जैद हारिस, ये भी डॉक्टर है साहब, डॉक्टर जैद हारिस, ये इस्लामिक स्कॉलर हैं और ह्यूमैनिटेरियन एडवोकेट हैं, इंसानियत की बात करते हैं। आपने इनकी इंसानियत देखी ली होगी लखवी की, छब्बीस ग्यारह।
काफिर का खून बहे उसको इंसानियत कहते हैं। ये देखिए ये लोग।
डिक्शनरी अपने हिसाब की छापते हैं ना ये।
और सैयद मोहम्मद ये फिटनेस ट्रेनर हैं, ठीक है जनाब, ये इनके फिटनेस ट्रेनर हैं। हारिस और मोहम्मद दोनों ने ऐसी इमेजेस पोस्ट कर रखी हैं जिसमें वो पाकिस्तानी मिलिट्री ऑफिशियल्स के साथ हाथ मिला रहे हैं, उनके साथ पोस्ट कर रहे हैं फोटोग्राफ। यानी कि लखवी का इन्फ्लुएंस दिखाना चाह रहे हैं सोशल मीडिया में कि बॉस तुम कुछ भी करो, लखवी जिस लेवल पे पहुंचा है ना, पाकिस्तानी आर्मी का आशीर्वाद है। ये बड़ी खबर है दोस्तों, और मुझे पाकिस्तानियों से कोई शिकायत नहीं है यार। आई मुझे आई वो तो हैं ही जिहादी सबके सब ना, वो तो हैं ही जिहादी। वो समझते ही हैं कि दुनिया ट्रांजिट लाउंज है, हमें तो ऊपर जाना है, उनका मैटर ही ऊपर जाने वाला है।
ये तो टाइम उनको लग रहा है कि
और राष्ट्रीय राइफल्स भेज भी रही है ऊपर
क्या बोलते हैं।
हॉल्ट है बस यहाँ पर, तो कि एक प्लेटफॉर्म आया रुकने का
जितना भेज सकती है। मेरी प्रॉब्लम इंडियंस के साथ है। तुम लोगों को क्या हो गया यार, तुम लोगों को क्या हो गया? ये क्यों क्यों अखबारों में लंबे लंबे आर्टिकल लिखवा रहे हो? ये क्या क्या कि ऐसा हो जाएगा फिर वैसा हो जाएगा, फिर दोनों देशों के बीच में दोनों देशों के बीच में प्यार मोहब्बत बढ़ जाएगी।
पॉइंट।
छब्बीस ग्यारह का मेन mastermind पाकिस्तानी फौज के आशीर्वाद से खुशी खुशी जिम कर रहा है, एक जिंदगी जी रहा है। Zakiur Rehman Lakhvi को टेररिस्ट घोषित करा यूनाइटेड नेशंस ने।
तो ये तो पता ही है सबको, वहाँ की फौज तो साथ बैठ के प्लानिंग होती है सब कुछ।
इंडिया ने तो करा, लेकिन यूनाइटेड नेशंस ने घोषित करा है, वो पाकिस्तान घूम रहा है, सबके सामने अपने आप को छुपा नहीं रहा, वो अपने आप को छुपाने की कोशिश भी नहीं कर रहा।
हम्म, पता है ना वहाँ पे।
और Zakiur Rehman Lakhvi खुला चैलेंज कर रहा है, यार हम जाएंगे बंबई में, हम तुम्हारे लोगों को मारेंगे, सौ दो सौ तीन सौ, हम कश्मीर में सो कॉल्ड फ्रॉडिया जिहाद करेंगे, हम सब कुछ करेंगे, और फिर हम तुम्हारे ऊपर यह भी प्रेशर डालेंगे कि तुम आके पाकिस्तान क्रिकेट खेलो। ये मेरी आपसे शिकायत है। सोचना इसके बारे में। All those people who have called useful idiots, useful idiots, उनको पता है अमन की आशा होनी चाहिए, प्यार मोहब्बत होनी चाहिए, आपस में बैठें, वो यहां आए हम वहां आए, हम गाड़ी चला के लाहौर चले आए, वो गाड़ी चला के अमृतसर आए, फ्लाइट पकड़ के दिल्ली आ जाएं, चांदनी चौक।
हम्म, क्रिकेट ही तो एक जरिया रह गया बिल्कुल।
वो जैश ए मोहम्मद के औजार भेज रहा है कत्लेआम करने के लिए। पार्लियामेंट पर अटैक जैश ए मोहम्मद ने करा था, ठीक है। पुलवामा, जो लेथपुरा में सुसाइड बॉम्बिंग हुई थी पुलवामा में, जिसमें चालीस भाई हमारे सीआरपीएफ के चले गए, वीरगति को प्राप्त हो गए, वो जैश ए मोहम्मद का एक्शन था, ठीक है। लश्कर तैयबा ने छब्बीस ग्यारह करा। और इन लोगों को सपोर्ट करते हैं पाकिस्तानी क्रिकेटर्स। आपको क्या लगता है बाबर आजम क्या है? आप इनसे बोल दीजिए बाबर आजम को कि एक बार टेररिज्म कंडेम करो, बाबर आजम कभी नहीं करेगा, वो कभी नहीं करेगा, क्योंकि बाबर आजम और Zakiur Rehman Lakhvi में ज्यादा फर्क नहीं है।
एक टेररिस्ट है, क्रिकेटर को सपोर्ट करता है। एक क्रिकेटर है, टेररिज्म को सपोर्ट करता है। ये फर्क आपको जानना होगा।
खुले में घूम रहा है, सारी साजिश इनकी होती है और mastermind इनकी आर्मी है, आर्मी पैदा करती है इनको, ठीक है। और वो कितना भी हम कह लें कि स्नेक पालोगे तो एक दिन खुद तुम्हें डसेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ कहने को ही आता है। ये पाल रहे हैं उनको, बढ़िया पाल रहे हैं और खुश हैं ये, इसी दुनिया में खुश है क्योंकि फंडिंग भी इसी तरीके से आती है इनको।
हम्म।
कुछ भी अपना वो होता है कि लगता है ना कि अब पैसा कम आ रहा है तो एक दो धमाके कर देंगे, ये हमारा टेररिज्म है, पैसा दे दो, हमें मदद करो, हमें ये करना वो करना है।
फिर बोलेंगे हमें पैसे दे दो हम वो हाँ।
बहुत चालू देश है, बहुत चालू देश है। इनके धरती में जब तक हाथ नहीं टिकेंगे ना तब तक इनका शर्म नहीं आएगी, इनको वैसे नहीं आ सकती है, क्योंकि शर्म उसको आती है ना जिसका बेचारे का कुछ बचता नहीं, खो जाता है।
शर्म तो
इनकी तो तिजोरी भरी पड़ी है, खोने का कुछ है नहीं।
हाँ।
ये जितना कमा रहे हैं तो ऐसे कमा रहे कि अगर ज- जन्नत जाते टाइम अगर भगवान ने कहते हैं ले एक दो बैग तो उस टाइम ले जाए, ठीक है।
हम्म। हाँ।
नहीं तो इनके तो बिल्कुल इतने महंगे महंगे आलीशान घर हैं, पैसा बना रखा है हर एक चीज, और इनको चाहिए कि इंडिया, अरे क्यों जाएगी इंडिया तुम्हारे पास? तुम्हारी मानसिकता, जिस दिन इंडिया और पाकिस्तान की दोस्ती यारी हो गई ना, लिखवा के ले लो, ये इतने मतलब वो क्या कहते हैं लोगों के बीच में इस तरीके के टेररिज्म फैलाना शुरू कर देंगे।
दोबारा शुरू हो जाएंगे ये।
और वो क्या कहते हैं ना कि आ, आपको पता भी लगेगा कि कब कौन टेररिस्ट आपके देश में घुस गया है।
हम्म।
एज ए टूरिस्ट आएंगे, ऐसे आएंगे, ऐसे करते हैं, ये कभी सुधरेंगे नहीं। इन, जिसकी मानसिकता ही ये है काफिर वाली, जिसकी मानसिकता ये है कि भैया ना हमें तो बदला लेना है, बदला किसका ये नहीं पता लेकिन लेना है,
बस लेना है हाँ।
जा चुके। जिनको बचपन से ही ब्रेन वॉश कर दिया गया ना, उनको अब एक टाइम पर जाके आप कुछ नहीं सिखा सकते उनको। बहुत दो, दोगले हैं अपने आ, एक लेवल पे एक चीज पकड़ी हुई है, बस भारत दुश्मन है बस, और कुछ नहीं। पीठ में छुरा घोंपने वाली बात तो आपने सुनी है ना, तो ये वही है। दोस्ती का हाथ आपने बढ़ा देना जिस दिन, जिस दिन आपने ताल्लुकात सही कर दिए, महीना दो महीना भी नहीं होगा, ये फिर कोई ना कोई कांड कर देंगे। मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।